फ्रेंड्स, एक बहुत ज़्यादा कॉमन टॉपिक के ऊपर मुझे काफ़ी दिनों से बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, जो कि है दोस्तों कि सर हम बाकी सब्जेक्ट्स तो बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लेते हैं, आपने बहुत अच्छे तरीके से हमें मोटिवेट किया है, हमारे JR Talks पे भी बहुत सारे वीडियोस डाले हैं कि हम हिस्ट्री कैसे पढ़े, ज्योग्राफी कैसे पढ़े, एसएसटी कैसे पढ़े, मैथ्स कैसे पढ़े, साइंस कैसे पढ़े, लेकिन सर हमें इंग्लिश Grammer पढ़ने में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है और हम कहाँ से अच्छी तरीके से पढ़ाई करें। अगर मैं सातवीं में हूँ, आठवीं में हूँ, नौवीं में हूँ, दसवीं में हूँ, ग्यारहवीं में हूँ या फिर कोई भी स्टैंडर्ड का हूँ, तो मैं एक कॉमन जगह पे कहाँ से मैं इंग्लिश Grammer पढ़ सकता हूँ और बहुत अच्छी तरीके से हमारे इंग्लिश सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स लेके आ सकता हूँ। तो दोस्तों अगर आपके मन में भी यही सब सवाल अगर चल रहे हैं ना, तो दोस्तों आज का वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल जिसका नाम है JR Talks में। फ्रेंड्स आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसे कि आपने टाइटल थंबनेल देख ही लिया होगा, जो कि है दोस्तों कि इंग्लिश Grammer की पढ़ाई कैसे करें। आज के इस वीडियो में बाकी कुछ भी नहीं बताने वाला, सिर्फ और सिर्फ बताने वाला हूं इंग्लिश Grammer के बारे में, ठीक है। अब इंग्लिश जो सब्जेक्ट है आप जानते होंगे कि इसमें से मेनली अगर देखा जाए लगभग 20 टू 30% मार्क्स जो होता है वो आपके Grammer में से आता है, Grammer के पार्ट में से आता है। और खासकर अगर आप एक टेंथ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट हो या फिर बोर्ड एग्जाम देने वाले स्टूडेंट हो तो आप लोग के लिए तो ये वीडियो देखना और ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि जो बाकी के स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स है वो लोग तो कैसे ना कैसे करके लिख के आ जाते हैं, लेकिन टेंथ जो बोर्ड होता है या फिर ट्वेल्थ बोर्ड होता है, जो इंग्लिश का एग्जाम जब बोर्ड एग्जाम देना होता है ना, तो वो थोड़ा सा टफ माना जाता है कंपैरेटिवली अगर आप आठवीं नौवीं में हो या फिर छोटे स्टैंडर्ड में हो, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आज हम डिस्कस करने वाले, क्या-क्या वो पॉइंट्स होने वाले हैं वो सभी चीज बताने वाले हैं। लेकिन आप लोग को बस एक चीज वादा करना है मुझसे कि आप लोग को ये हमारा वीडियो है ना उसको एंड तक देख लेना है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, अगर अभी तक आप मुझसे सोशली कनेक्टेड नहीं हो, अभी तक आपने मुझे Instagram पे फॉलो नहीं किया तो फटाफट से Instagram पे फॉलो कर लेना, लिंक मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जाइए फॉलो कीजिए, जरूर से आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। अब आ जाते हैं टॉपिक के ऊपर। अब जो टॉपिक है हमारा, सबसे पहले साइमल्टेनियसली अगर हम बात करें जो कि है दोस्तों कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है इंग्लिश सब्जेक्ट में, सबसे इंपॉर्टेंट चीज Grammer पढ़ना होता है, क्योंकि बाकी जो चीजें हैं पैसेज में से आंसर लिखना, कॉम्प्रिहेंशन वगैरह जो होता है वो सभी चीज जो है दोस्तों वो हो जाता है, लेकिन Grammer का पार्ट में एक्चुअल में मार्क्स कटते बहुत है और बहुत सारे लोग कर भी नहीं पाते। क्यों? क्योंकि उनको कॉन्सेप्ट नहीं होता है। तो मैं आपको सबसे पहले यहाँ पे एक चीज बताना चाहूंगा, क्या बताना चाहूंगा यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देखना आप लोग सबसे पहले कि मोस्टली मैं आपको बताना चाहूंगा, just for your information, mostly all the Grammer for all the standard, that is 7th standard, 8, 9, 10th standard, 11th standard, 12th standard, all the grammar part are already uploaded, are already uploaded on our main channel. हमारा जो एक मेन चैनल है, जैसे कि आप जानते होंगे क्या नाम है हमारे मेन चैनल का, JR Tutorials. तो ये जो हमारा मेन चैनल है, जो पहला हमारा JR का चैनल है, ये आप जानते होंगे, तो उसमें हमने बहुत सारे वीडियोस इंग्लिश Grammer के कंप्लीट किए हुए हैं, जिसमें से जो बहुत सारे ऐसे ऐसे टॉपिक्स हैं जो असलियत में देखा जाए तो हर एक स्टैंडर्ड के लिए कॉमन होते हैं, चाहे वो, आ, हम अगर बात करें, चाहे वो हमारा पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात हो, पार्ट्स ऑफ स्पीच मतलब क्या होता है, अलग-अलग टाइप के पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। टोटल आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, दैट इज नाउन, प्रोनाउन, ठीक है, adjective, verb, adverb, conjunction, interjection, ठीक है, ये सभी चीज मिला के टोटल कितने होते हैं, प्रीपोजिशन वगैरह मिला के टोटल आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। ये हमने पूरा पढ़ाया हुआ है। दूसरा हमारा जो फिगर ऑफ स्पीच होते हैं, दैट इज मेटाफर होता है, सिमिली होता है, ठीक है ना, पर्सोनिफिकेशन होता है, रिपीटेशन होता है, एलिट्रेशन होता है। There are so many figure of speech जो कि हमने इसके ऊपर वीडियोस बनाए हुए, टेंसेस के ऊपर वीडियोस बनाए हैं, राइटिंग स्किल्स क्या होता है, जैसे लेटर राइटिंग हो गया, एसे राइटिंग हो गया, स्टोरी राइटिंग हो गया, और भी बहुत सारी चीजें होती है। ये सभी चीज हमने कंप्लीट किया हुआ है दोस्तों इंग्लिश Grammer के प्लेलिस्ट में, और आपको हमारे चैनल JR Tutorials पे जब जाओगे तो आपको ये देखने मिल जाएगा। तो जो बच्चा मुझसे पूछता है कि कहां से पढ़ूं, तो यार आपका सवाल का जवाब तो मैंने दे दिया ना इस वीडियो में कि आपको कहां से पढ़ना है। आप हमारे JR Tutorials चले, चैनल में चले जाओ, उसमें जाओ प्लेलिस्ट सेक्शन में, प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा English Grammer playlist, English Grammer देखने मिल जाएगा। इंग्लिश Grammer में क्लिक करोगे तो लगभग 30-40 के ऊपर ही वीडियोस आपको देखने मिल जाएगा। और जो टॉपिक आपको पढ़ना है, समझ लो आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ना है तो पार्ट्स ऑफ स्पीच वाले टॉपिक पे क्लिक करो। कंपोजिशन पढ़ना है, लेटर पढ़ना है, लेटर कैसे लिखते हैं, एसे कैसे लिखते हैं, ये सभी चीज अलग-अलग बनाए हुए आप जाके पढ़ाई करते रहो। तो चलो ये तो बात हो गई आप लोग के लिए कॉमन। अब यहां पे मुद्दे की बात आ जाती है कि अगर आपको इंग्लिश Grammer की पढ़ाई शुरुआत करनी है तो कैसे करोगे। तो सबसे पहले अगेन इसी पैटर्न से शुरुआत करो, start with parts of speech. यानी सबसे पहले अगर कोई भी इंसान Grammer जब सोचता है ना तो उसके मन में पार्ट्स ऑफ स्पीच होता है, क्योंकि यार पार्ट्स ऑफ स्पीच हमें बचपन से सिखाया जाता है। नाउन क्या होता है, नाम, प्रोनाउन क्या होता है, ठीक है ना, नाउन, प्रोनाउन, एडजेक्टिव क्या होता है, ठीक है ना, उसके बाद वर्ब क्या होता है, एडवर्ब क्या होता है, ठीक है। तो ये जो चीजें होती है ना, ठीक है ना, प्रीपोजिशन क्या होता है, कंजंक्शन क्या होता है, इंटरजेक्शन क्या होता है, ये अगर आपको नहीं पता है तो बाकी के Grammer आपको समझ में नहीं आएगा। तो पहले इससे स्टार्ट करो, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो पहले समझो कि नाउन क्या होता है, इसकी शुरुआत करो। एक बार वो समझ में आ गया फिर चले जाओ फिगर ऑफ स्पीच के ऊपर। क्या होता है फिगर ऑफ स्पीच? अरे भाई इसमें आ जाता है एलिट्रेशन आ जाता है, रिपीटेशन आ, आ जाता है, सिमिली आ जाता है, मेटाफर आ जाता है, ओनोमेटोपिया आ जाता है, ऐसे कई सारी चीजें हैं, मैं बताऊंगा तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। तो आप जाके इसको पढ़ो। उसके बाद कुछ चीजें पढ़ना है भाई, टेंस क्या होता है, past tense, present tense, future tense, ये सभी चीज आप समझो, उसको पढ़ने की कोशिश करो, करेक्ट है, समझ जाओगे। तो ये सब चीज पहले पढ़ो, फिर उसके होने के बाद राइटिंग स्किल्स, यानी कि लेटर कैसे लिखा जाता है, क्योंकि हर एक को लेटर लिखना आना चाहिए वैसे भी, तो लेटर कैसे लिखते हैं, एसे राइटिंग कैसे करना चाहिए, ये सभी चीज इसमें कवर है, तो आप वहां से सीखो। उसके बाद क्या सीख सकते हो आप, जो भी आपके, अ, राइटअप के पार्ट होते हैं उसके ऊपर देखो। तो ये सब मिला जुला के जब आप साइमल्टेनियसली करते आओगे अलग-अलग रिसोर्सेज से, तो आपका बहुत अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा, प्लस आपको वो पार्ट्स ऑफ स्पीच और बाकी जो इंग्लिश Grammer है वो समझ में आने लगेगा। नेक्स्ट स्टेप, अब यहां पे no need to start early. बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो अभी सेमेस्टर शुरू हुआ कि नहीं, अरे हमें को इंग्लिश Grammer पढ़ना, इंग्लिश Grammer, टेंशन नहीं लेने का बिड़ू, टेंशन नहीं लेने का। क्यों? क्योंकि इंग्लिश Grammer एक ऐसा सब्जेक्ट है, या फिर इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है, या फिर सभी लैंग्वेजेस ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आपको स्टार्ट से पढ़ने की जरूरत नहीं है दोस्तों। अगर आप एकदम स्टार्ट से एकदम दिनों रात एक करके लैंग्वेज पढ़ाई करोगे तो बाकी साइंस, मैथ्स और जो हिस्ट्री जैसे बड़े बड़े आंसर्स जिसमें होते हैं वो लर्न करने के लिए आपको टाइम कब मिलेगा। तो आपको ना इंग्लिश Grammer ना कि बाकी लैंग्वेजेस के Grammer पे ज्यादा फोकस नहीं रहना है इनिशियल डेज में, यानी स्टार्टिंग से आपको फोकस नहीं करना है। सिर्फ और सिर्फ एलएमएस, एक था हमारा एलएमआर, जो हमने आपके एग्जाम्स के लिए टेंथ बोर्ड एग्जामिनेशन वाले को पता होगा, हमने एलएमआर शुरू किया था, लास्ट मोमेंट रिवीजन। यह है एलएमएस। तो एलएमएस क्या है? लास्ट मोमेंट स्टडी, यानी कि सिर्फ और सिर्फ लास्ट मोमेंट पे स्टडी करोगे इंग्लिश Grammer को तो भी आपका काम चल जाएगा, तो भी आप टॉप कर सकते हो इंग्लिश जैसे सब्जेक्ट में, इंग्लिश Grammer में फुल मार्क्स स्कोर कर सकते हो। तो एलएमएस इज इनफ, ये आपके लिए बस हो जाएगा, इनफ हो जाएगा। लेकिन आपको करना क्या है, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी एलएमएस करने के लिए भी, लास्ट मोमेंट स्टडी करने के लिए भी आपको उसके पहले का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। जैसे मैं आपको बोलता हूं हमेशा कि साइंस के वीडियोस आपने हमारे देखे, तो अगर आपने वो कॉन्सेप्ट सीखा हुआ है तो आप लास्ट मोमेंट पे भी जाके पढ़ाई करोगे और उसको लर्न करने बैठोगे तो आपको इजीली लर्न हो जाएगा, क्योंकि आपको उस टॉपिक का कंसेप्ट पता था। अब सेम यहां पे भी अप्लाई होता है कि अगर आपने हमारे इंग्लिश Grammer के लेक्चर वीडियोस देखे, हमारे JR Tutorials चैनल से आपने इंग्लिश Grammer के लेक्चर वीडियोस देखे या फिर कहीं से भी देखे, बहुत सारी जगह पे अलग-अलग बेहतरीन बेहतरीन चीजें अवेलेबल है चीजें, तो आपने जहां, जहां से भी पढ़ा है लेकिन आपने वो पढ़ लिया, उसके बाद अगर आप लास्ट मोमेंट पे बुक लेके बैठ रहे हो और उसको चीजें को लर्न करने या फिर उसको प्रैक्टिस करने बैठ रहे हो तो वो आपको इजी लगेगा। तो मतलब उसके लिए आपको क्या लगेगा, कंसेप्ट। तो बट कंसेप्ट क्या है हमारे लिए, concept is very important thing. तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, एटलीस्ट एक टारगेट और एक टाइम टेबल बनाना पड़ेगा कि वीक में एटलीस्ट एक बार कोई एक दिन दो घंटा एटलीस्ट आपको क्या करना पड़ेगा, उस चीज के लिए स्टडी करना पड़ेगा। यानी आपको Grammer एटलीस्ट हफ्ते में एक बार डेढ़ से दो घंटा पढ़ रहे हो, मतलब बहुत हो जाएगा उसके लिए, तो वो चीज आप फॉलो कर सकते हो। करेक्ट है, समझ में आ गया। अब लास्ट बस इतना ही बोलूंगा कि फोकस करो आपके, आप जो क्या पढ़ना चाहते हो, किस तरीके से पढ़ना चाहते हो, जो कंटेंट्स है वो तो हमने बता दिया कि आपको कहां से मिलेगा, बस उसके ऊपर फोकस करो और अपना स्टडी जो है वो चालू कर दो। अलग-अलग सब्जेक्ट्स के लिए बहुत कंपटीशन है वैसे भी, तो उसके लिए ज्यादा होना चाहिए, लेकिन Grammer को भी अंडर एस्टिमेट मत करना। एटलीस्ट वीक में एक बार एक घंटा, एक सवा डेढ़ घंटा आप पढ़ाई कर सकते हो। बस इतना ही बोलना चाहूंगा। All the very best to all my dear student. और इसी प्रकार से हमारे वीडियोस देख लो, पूरा कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लो और उसको प्रैक्टिस में लाओ। जो भी आप सीख रहे हो उसके एग्जाम्पल्स निकालो, गूगल से निकालो, कहीं से भी निकालो, बहुत सारे रेफरेंसेस बुक्स आपको मिल जाएंगे स्टेशनरी पे, बुक लेके आओ और उसमें से देख देख के उसको आपको प्रैक्टिस करो। एक बार प्रैक्टिस करने लगोगे तो आपको इंग्लिश Grammer इजी लगेगा। और सिर्फ इतना ही नहीं, हो सकता है आपका इंग्लिश स्पीकिंग कैपेबिलिटी भी बढ़ जाए। If you want to speak in English ना, then you have to practice Grammer as well as you have to speak in, uh, English language with your teammates, with your friends, with your family members, so that you can talk easily in English without any disturbance. Clear है, समझ में आ गया? चलो फिर आज के लिए ये टॉपिक यहीं पे समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक आपको हेल्प करेगा और आपका इंग्लिश Grammer को सुधारने में ये हेल्प करेगा और जरूर से आप अच्छे, अ, मार्क्स लेके आ सकते हो अपने आने वाले टाइम में, एग्जाम में। ठीक है, चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो यहाँ पे स्टॉप करता हूँ, लेकिन आपको ऐसे ही और भी कौन-कौन से टॉपिक्स के ऊपर वीडियो चाहिए हमारे JR Talks चैनल के ऊपर आप मुझे सजेशन दे सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, क्योंकि आप लोग का सजेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप लोग के कमेंट से हम लोग बहुत सारे टॉपिक्स हमें सजेस्ट होते हैं, तो प्लीज आप, अ, कमेंट करिए आपको और कौन से टॉपिक्स चाहिए, हम उसके ऊपर जरूर से वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। ठीक है, और ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी बता देना। ठीक है, चलो, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, क्योंकि आपके लाइक से मोटिवेशन आता है। हमें भी मोटिवेशन चाहिए होता है ना दोस्तों, हम तो आपको मोटिवेशन देते रहते हैं हमेशा, लेकिन हमको भी मोटिवेशन चाहिए, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आया हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो फटाफट से यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम जब भी वीडियोस अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.